जब कोई महिला प्रेगनेंसी कंसीव करने की कोशिश कर रही होती है तो जैसे ही उनके पीरियड मिस हो जाते हैं, वो सबसे पहले अपनी pregnancy test करके ये कंफर्म कर लेना चाहती हैं कि कहीं उन्होंने प्रेगनेंसी कंसीव कर ली है या नहीं। अब कई बार pregnancy test करने पर आपको प्रेगनेंसी टेस्ट किट में एक halki gulabi line और एक डार्क लाइन दिखाई देती है। तो ऐसे में महिलाओं के दिमाग में ये सवाल आने लगता है कि इसका क्या मतलब है, उन्होंने प्रेगनेंसी कंसीव की है या फिर नहीं। तो आज की इस video में मैं प्रीति यादव इसी के बारे में बात करूंगी। आपको बताऊंगी कि प्रेगनेंसी किट में halki gulabi line क्यों आती है और अगर आपको भी pregnancy test किट में halki gulabi line आ रही है तो इसका क्या मतलब है। तो आप हमारी इस video को लास्ट तक जरूर देखें। चलिए शुरू करते हैं हमारी आज की इस video को। फ्रेंड्स, pregnancy test किट में halki gulabi line क्यों आती है, इसे समझने से पहले हमें ये समझना पड़ेगा कि pregnancy test किट काम कैसे करती है। तो अक्सर आपने देखा होगा कि pregnancy test किट में तीन तरह के रिजल्ट मिलते हैं। एक जिसमें सिर्फ एक लाइन आती है, दूसरा जिसमें दो डार्क लाइन आती है और तीसरा जिसमें आपको एक halki gulabi line और एक गहरी लाइन दिखाई देती है। अब आखिरकार ऐसा होता क्यों है? तो मैं आपको बता दूं कि ये pregnancy test किट आपके शरीर में एचसीजी हार्मोन्स को चेक करती है और ये वही हार्मोन होता है जो आपकी बॉडी प्रेगनेंसी कंसीव करते ही बहुत तेजी से प्रोड्यूस करना स्टार्ट कर देती है, क्योंकि बच्चे की शुरुआती डेवलपमेंट के लिए एचसीजी हार्मोन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। ऐसा नहीं है कि जब तक आपने प्रेगनेंसी कंसीव नहीं की होती आपके शरीर में एचसीजी हार्मोन होता ही नहीं है। ये हार्मोन हर महिला के शरीर में होता है, लेकिन बहुत कम होता है और इसी वजह से अगर कोई महिला pregnant ना हो तो pregnancy test किट उसको कैलकुलेट नहीं कर पाती और इसी वजह से आपको सिर्फ एक ही लाइन दिखाई देती है। इसका मतलब है आपको प्रेगनेंसी नहीं है। लेकिन जैसे ही कोई महिला प्रेगनेंसी कंसीव करती है तो ये एचसीजी हार्मोन प्रेगनेंसी की शुरुआती दो से तीन हफ्तों तक हर दो दिन में दोगुना हो जाने की रफ्तार से बढ़ता है। यानी कि अगर आज आपके शरीर में एचसीजी का लेवल एक हज़ार है तो दो दिन बाद दो हज़ार, उसके दो दिन बाद चार हज़ार और ऐसे ही एचसीजी के बढ़ने का सिलसिला शुरुआती दो हफ्ते तक चलता रहता है। और इतनी ज़्यादा मात्रा होने पर आपकी pregnancy test किट में दो डार्क लाइन आ जाती है। लेकिन अगर आपकी बॉडी में एचसीजी की मात्रा ना तो बहुत ज़्यादा है ना बहुत कम है, तो इस कंडीशन में आपकी प्रेगनेंसी किट में एक हल्की लाइन और एक डार्क लाइन आ सकती है। इसलिए प्रेगनेंसी किट का इस्तेमाल पीरियड मिस होने के कम से कम पाँच दिन बाद करना चाहिए, ताकि एचसीजी की मात्रा शरीर में काफ़ी हो और pregnancy test किट सही से उसको डिटेक्ट कर पाए। लेकिन फिर भी कई बार पीरियड मिस होने के पाँच दिन बाद टेस्ट करने पर भी halki gulabi line आ जाती है, तो उसका क्या कारण होता है? ऐसा होने के पीछे तीन कारण हो सकते हैं। पहला, वो महिलाएं जिनके पीरियड साइकिल रेगुलर नहीं है, यानी कि अगर किसी महिला का पीरियड साइकिल बत्तीस दिन से ज़्यादा या फिर पच्चीस दिन से कम है तो उस पीरियड को हम रेगुलर नहीं मानते और ऐसी महिलाओं को पीरियड के बाद ओव्यूलेशन किस दिन होगा ये कंफर्म नहीं होता और इसी की वजह से एचसीजी का लेवल भी देर से बढ़ता है।
दूसरा, जिन महिलाओं को पीसीओडी या पीसीओएस की प्रॉब्लम होती है उनका ओव्यूलेशन कभी समय पर होता ही नहीं है और इसी वजह से महिलाओं को देर से ओव्यूलेशन होता है और महिलाओं का देर से ओव्यूलेशन करना ही महिला के pregnancy test किट में हल्की लाइन का कारण बन जाता है। तीसरा कारण होता है लेट कंसेप्शन। अब ऐसा क्यों होता है? तो आप अपनी Period Cycle में चाहे जब Relation बनाएं, आपको प्रेगनेंसी कंसीव करने के लिए ओव्यूलेशन से पैदा हुए अंडे की ज़रूरत होती है। तो ऐसे में अगर अंडा देर से आएगा तो आपको प्रेगनेंसी भी देर से होगी और उसी हिसाब से आपके शरीर में एचसीजी हार्मोन बनेगा और ये लेवल कम रहा तो halki gulabi line आएगी। तो ये वो कारण है जिसकी वजह से pregnancy test किट में एक हल्की और एक डार्क लाइन आती है। अब अगर आपके साथ भी ऐसा हुआ है तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको 10 दिन का वेट और करना है, उसके बाद आपको दोबारा टेस्ट करना है। उम्मीद है इसके बाद वो हल्की लाइन डार्क लाइन में कन्वर्ट हो जाएगी। मैं उम्मीद करती हूँ कि आज की ये वीडियो आप सभी को पसंद आई होगी। तो video को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए अब मैं आपसे विदा लेती हूँ, मिलूंगी आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।